देश की सच्चाई, सच छुपने नहीं देंगे।
मध्य प्रदेश चुनाव को लेकर के विधानसभाओं में जिस तरीके से सरगर्मियाँ बढ़ रही है, वहीं मैं बात करूँ भारतीय जनता पार्टी की या फिर कांग्रेस की टिक, टिकट वितरण में भी लेकर के तमाम यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप भी चल रहे हैं। तो इस समय मध्य प्रदेश में हम मौजूद है ग्वालियर में। ग्वालियर में ब्राह्मण समाज से चर्चा करेंगे। ब्राह्मण ब्राह्मण समाज के जिला अध्यक्ष हमारे साथ मौजूद है। टिकटों को लेकर के जिस तरीके से भाजपा से कहीं बाहर के प्रत्याशियों को टिकट दिया जा रहा है उसको लेकर नाराजगी, वहीं कांग्रेस में भी इसी तरीके की हलचल देखने को मिल रही है। तो आइए जनता के बीच में ही सर्वे करते हैं कि विधानसभा 2023 मध्य प्रदेश अब की बार सरकार किसकी। टिकटों को लेकर के जिस तरीके से कांग्रेस और बीजेपी में इस समय तमाम जो प्रत्याशी हैं उनको टिकट में जिनको टिकट नहीं मिल पा रहा है उसको लेकर आक्रोश देखा जा रहा है। तो उसमें अगर हम ब्राह्मण समाज की बात करें तो क्या भारतीय जनता पार्टी की तरह से उनको उचित स्थान दिया गया, टिकटों में स्थान दिया जा रहा है या नहीं?
नहीं, बीजेपी की तरफ से तो ब्राह्मणों का तिरस्कार ही हो रहा है। किसी ब्राह्मण कैंडिडेट को टिकट ही नहीं दिया गया, जबकि दो दो कांग्रेस ने एक दो को दे भी दिया है। बीजेपी ने तो हमारे ब्राह्मण समाज का बिल्कुल ही वो कर दिया है तिरस्कार, किसी कैंडिडेट को वो, वो टिकट नहीं दिया।
अभी तक जितने टिकट वितरण हुआ उसमें अगर आपके समाज की मैं बात करूं तो वो स्थान नहीं है जितना मिलना चाहिए मध्य प्रदेश।
हाँ, नहीं, हर पहले जो चुनाव हुए हैं उसमें ब्राह्मणों को टिकट दिए गए, अब की बार तो सोच समझ के ही नहीं दिए गए बीजेपी की तरफ से।
आप ये आरोप करें कि सोच समझ के आखिर क्यों, उसके पीछे क्या लॉजिक
उसके क्या ये कारण है कि हमारा समाज थोड़ा, हमारे जो जितने भी ब्राह्मण समाज के संगठन है ना, वो एक नहीं हो पा रहे, अपनी आवाज़ आगे नहीं ले जा पा रहे, और इसी कारण से वो लोग हमारा तिरस्कार कर रहे।
भाजपा क्या है ओबीसी को ज़्यादा बढ़ावा दे रही है।
हाँ,
ब्राह्मण समाज वैश्य समाज को पीछे ले जाने का काम कर रही है। और मेरा ये मानना है कि ब्राह्मण समाज और वैश्य समाज को ग्वालियर और मुरैना में बहिष्कार करना चाहिए।
अच्छा, अगर बात करें देखिए टिकट को लेकर के कहते हैं कि जाति को लेकर के हमारे देश में राजनीतिक दिशा और दशा तय होती है। जातिगत जनगणनाएं भी जिस तरीके से बिहार में 2 अक्टूबर को डिस्क्लोज किया गया, पूरे देश में जातिगत जनगणना की भी बातें उठी। तो जब जातिगत जनगणना की बात देश में उठती है तो क्यों ना फिर जब टिकट वितरण हो रहा है उसमें भी, भी अगर हर समाज को बराबरी का हिस्सा नहीं मिलेगा तो फिर तो समस्याएं खड़ी होंगी।
समस्या खड़ी हो गई है। बीजेपी का तो ये बहुत नुकसान ही होना है। मैं तो सभी जो ब्राह्मण सभा के जो जितने भी संगठन है ना, उनसे भी निवेदन कर रहा हूँ कि सभी लोग एक होके इस समस्या का हल निकालना ही पड़ेगा।
समस्या का हल क्या होगा?
हमारे तो हालत ये है कि हम बहिष्कार कर देंगे वोटिंग का, बीजेपी को नहीं देंगे।
भाजपा का बहिष्कार।
तो भाजपा बहिष्कार करेंगे तो किसी को ऑप्शन में रख रहे हैं या फिर चुनाव का
वो
नहीं, ऑप्शन में
बहिष्कार?
देखो वो ऑप्शन आगे दिख जाएगा।
अभी नहीं रखा। ऑप्शन आगे दिखेगा।
हम लोग पहले इकट्ठे होंगे सभी ब्राह्मण संगठन, अभी हम कर रहे हैं प्रोग्राम, उसमें इकट्ठे हो जाएंगे दो चार दिन में।
अच्छा, ब्राह्मण समाज की अगर मैं, क्योंकि आप अध्यक्षता करते हैं, एक सवाल उठता है कि क्या पूरे मध्य प्रदेश में चुनाव के जो वितरण हुए टिकटों के, उसमें समस्या है या फिर केवल ग्वालियर की समस्या?
ग्वालियर और मुरैना,
ग्वालियर जिले में,
केवल ग्वालियर जिले,
ग्वालियर और मुरैना, ग्वालियर और मुरैना दोनों।
ग्वालियर और मुरैना, मुरैना में इसमें ही समस्या है।
ग्वालियर और मुरैना,
बाकी जगह तो दिए हैं टिकट उन लोगों ने, हाँ बाकी जगह से नहीं है, लेकिन ग्वालियर में तो बिल्कुल ही कर दिया है खेल।
बाकी जगह से नाराजगी नहीं है।
वो वो भूतपूर्व जल साधन मंत्री थे अनूप मिश्रा जी, उनका भी नंबर टिकट का ही था, उनको जानबूझ के आज काट दिया उनको।
अनु मिश्रा जी
ग्वालियर और मुरैना को लेकर के नाराजगी है आप लोगों को?
बिल्कुल बिल्कुल। क्या है कि भाजपा कहती ज़रूर है कि सर्वे के आधार पर टिकट दिए जाएंगे, जबकि ऐसा नहीं है। जैसे भितरवार में विजय तिवारी जी का सर्वे में सबसे ऊपर था, उसके बाद उनका भी टिकट काटा गया और ये उम्मीद दिख रही थी कि अनूप जी का शायद टिकट हो जाएगा, मगर ऐसा लगा कि अनूप जी का टिकट भी नहीं हुआ। इसलिए हम लोग सभी ब्राह्मण के जितने भी संगठन चल रहे हैं मुरार ग्वालियर में और मुरैना में, सबसे संपर्क करते हुए सबसे निवेदन करेंगे कि एक मंच पर आए और भाजपा का बहिष्कार करें, बहिष्कार करें और आगे किसके लिए सपोर्ट करेंगे ये अभी सबसे बात करेंगे।
बहिष्कार।
हाँ
जिस तरीके से मुरैना की बात हो रही है और ग्वालियर की, कि इसमें ब्राह्मण समाज को उचित स्थान नहीं मिला टिकटों में लेकर के, तो इसका असर क्या जो आगामी चुनाव है विधानसभा को, उसमें बड़ा विरोध प्रदर्शन देखने को मिलेगा क्या?
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल मिलेगा। भाजपा को इस चीज़ का भुगतान ही भोगने को मिलेगा।
पहले भी पहले भी ऐसे ब्राह्मणों का तिरस्कार
पहले भी दो हज़ार अठारह में मिला था, माई के लाल का नारा दिया था शिवराज सिंह चौहान जी ने। उस माई का लाल, कौन है माई का लाल?
क्या नारा था वो?
उसका उस उनको
वाली बात।
ये क्या बोला था माई का लाल, क्या शब्द था?
भुगतान।
शिवराज सिंह ने ये कहा था कि ये माई का लाल का जो पहले चला एक शब्द चला कोई आरक्षण वाली बात आई थी कि आरक्षण को हटाया जाएगा, तो उन्होंने कहा कि कौन ऐसा माई का लाल है जो आरक्षण को हटा सकता है।
हाँ हाँ,
ये शिवराज सिंह ने उसका खामियाजा भाजपा गवर्नमेंट को, भाजपा को यहाँ से ग्वालियर संभाग से भुगतना पड़ा, यहाँ से चुनाव हारी भाजपा।
अच्छा, आरक्षण के मामले। हम्म। तो ब्राह्मण सर्व समाज की अगर हम बात करें इस समय, तो इन चीज़ों को लेकर कहीं ना कहीं तकरारें बढ़ रही है। और इस मुद्दे को लेकर के क्या भारतीय जनता पार्टी के किसी वरिष्ठ नेता से आप लोगों की वार्ता हुई आपके संगठन की?
अभी हमारी बात चल
देखो हमें अभी हमारी बात चल रही है, लड़के गए थे और मैं ग्वालियर ग्रामीण ब्राह्मण सभा का अध्यक्ष हूँ, जिला कई संगठन है यहाँ ग्वालियर में, सभी से बात करेंगे, इकट्ठा होंगे, क्योंकि ब्राह्मणों का तो इस तरह राजनीति के नीचे ही कर दिया है,
हाँ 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 हाँ
वैश्य समाज का भी बहिष्कार किया।
इसलिए हम लोग चुप तो बैठेंगे नहीं।
हाँ। अच्छा, आपके बगल से नरेंद्र सिंह तोमर भी आते हैं चंद कदमों की दूरी से, केंद्रीय मंत्री भी हैं और प्रत्याशी भी हैं विधानसभा की, तो क्या एक बार उनसे भी आप लोगों ने मिलने का प्रयास किया?
नहीं नहीं, हम
नहीं, हमने अभी तक किसी से नहीं किया। हमें ये उम्मीद थी आज कि मिश्रा जी को टिकट मिल जाएगा, अनूप मिश्रा जी को, और यहाँ मुन्ना लाल गोयल भी थे, तो हमारे मिश्रा मिश्रा जी को तो टिकट मिला ही नहीं।
हाँ, अच्छा अच्छा,
आज ही क्लियर हुआ है। इसलिए अभी तो हम आगे के बारे में अभी सोचते
उम्मीद है कि टिकट में बदलाव हो सकता है अगर संगठन आपकी बैठक
नहीं नहीं अब मैं वो अब बीजेपी ऐसा होगा नहीं कि टिकट बदलाव नहीं होगा, ऐसा लग रहा है।
वो बीजेपी नहीं सुनेगी। वो तो दूसरे तरीके से सुनेगी।
तो फिर क्या फैसला होगा आप सबका?
फिर फैसला सब लोग जैसा सबकी इच्छा होगी वैसा होगी, मगर भाजपा का वो बहिष्कार करेंगे।
जैसी राय लेंगे वरिष्ठ लोगों।
बहिष्कार करेंगे। चलिए देखिए 2023 विधानसभा चुनाव को लेकर के मध्य प्रदेश में हर रोज जैसे ही पब्लिक के बीच में सर्वे होता, हर रोज एक नया मतलब इसमें चीज़ें निकल कर आ रही हैं। इसमें बता दो ब्राह्मण समाज, जी हाँ, ग्वालियर में इस समय मौजूद है। ब्राह्मण समाज को लेकर के मुरैना की जो दो सीटें हैं यहाँ पर दो अलग अलग विधानसभाओं में इस समय आक्रोश है। कहा जा रहा है कि एक बड़ी आबादी हमारी जो हम भारतीय जनता पार्टी के लंबे समय से सपोर्टर रहे, हम उनको वोट करते हैं, लेकिन जब बात टिकट की आई तो दरकिनार कर दिया गया ब्राह्मण समाज को। तो ब्राह्मण समाज अपनी बैठक बुलाएगा बहुत जल्द। आज ही मैं बता दूं कि टिकट भी क्लियर हो, उसको लेकर काफ़ी नाराज़गी है। बैठक में तय होगा कि भाजपा के साथ जाना है या फिर अगली दौर में किसी और प्रत्याशी का साथ जाएंगे, किसी और की सत्ता के लिए वोटिंग करेंगे। बड़ा दिलचस्प विषय है। अभी अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।